नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल diligent academy में स्वागत करता हूं। हम लोग यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए एक सीरीज स्टार्ट किए थे जिसमें हम लोग प्रत्येक दिन मैथ का पंद्रह क्वेश्चन करते हैं। वो क्वेश्चन या तो हमारा प्रीवियस ईयर रहता है या प्रीवियस ईयर के ऊपर आधारित क्वेश्चन रहता है। चलिए आज हम लोग उस सीरीज में आगे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है, सेब की कीमत में 10% की कमी के कारण एक व्यक्ति चौवन रुपए में 10 सेब अधिक खरीद सकता है, तो कमी के बाद प्रति दर्जन सेब की कीमत ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, कमी के बाद प्रति दर्जन सेब की कीमत निकालना है। देखिए हमें क्या दिया हुआ है कि सेब की कीमत में 10% कमी होने के बाद चौवन रुपये में एक आदमी 10 सेब अधिक खरीद रहा है, तो हम क्या करेंगे, इस चौवन का 10% निकालेंगे। चौवन का 10% यानी हम एक जीरो से एक जीरो काटेंगे, चौवन में 10 से भाग देंगे, यानी हमारा यहाँ से क्या निकल के आ गया 5.4 रुपया। चौवन का 10% कितना हो गया 5.4 रुपया, यानी सेब की कीमत में कमी होने के बाद 5.4 रुपया में 10 सेब मिल रहा है। 5.4 रुपया में 10 सेब मिल रहा है, यानी 10 सेब का मूल्य क्या हो गया कमी के बाद 5.4 रुपया। तो हम यहाँ से एक सेब का मूल्य निकाल सकते हैं, हम यहाँ से एक सेब का मूल्य निकाल सकते हैं, यानी हम इसमें 10 से भाग देंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा 0.54 रुपया। हमें क्या निकालना है, प्रति दर्जन सेब की कीमत। एक दर्जन में कितना होता है 12, यानी हमें एक सेब का रेट कम होने के बाद मूल्य पता है, तो हम बारह सेब का मूल्य निकाल सकते हैं। यानी बारह सेब का मूल्य क्या हो जाएगा, एक सेब का मूल्य जो है 0.54 रुपया, तो हम बारह से इसमें गुना करेंगे, बारह से हम इसमें गुना करेंगे, बारह चौक अड़तालीस के आठ, हाथ में चार, बारह पचास साठ, चार चौंसठ। हम क्या करेंगे, दो अंक के बाद पॉइंट लगाएंगे, यानी हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा निकल के आ गया एक दर्जन का रेट 6.48 रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है एक दुकानदार ने वस्तु को एक प्रतिशत लाभ पे बेचने का वादा किया, किंतु वह 20% कम वजन का प्रयोग करता है, जिससे उसे 37.5% का लाभ होता है, तो x का मान ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालना है, x का मान निकालना है। देखिए हमने मान लिया, हमने मान लिया कि 100 ग्राम की कोई वस्तु है, हमने क्या मान लिया कि 100 ग्राम की कोई वस्तु है जिसकी लागत क्या है 100 रुपया है, जिसकी लागत क्या है 100 रुपया है। इस वस्तु पे वह जो है एक प्रतिशत लाभ पे बेचने का वादा कर रहा है। इस वस्तु को अगर वह एक प्रतिशत लाभ पे बेचने का वादा कर रहा है, यानी उसका एसपी क्या हो जाएगा 100 प्लस का 100 का एक्स परसेंट, ये क्या हो जाएगा, एसपी हो जाएगा। हमें क्या निकालना है, हमें इस एक्स का वैल्यू निकालना है। देखिए उसके बाद क्या कर रहा है कि वह वजन में 20% का कमी कर रहा है, यानी वजन में 20% कम प्रयोग कर रहे हैं। अब देखिए हम इस 100 ग्राम का माइनस करेंगे 20%, यानी क्या हो जाएगा, 100 ग्राम का 20% कितना हो जाएगा, 20 ग्राम, यानी हम इसमें से 20 ग्राम माइनस करेंगे, ये क्या हो जाएगा, 80 ग्राम। यानी ग्राहक को 100 ग्राम के जगह दुकानदार जो है 80 ग्राम ही दे रहा है। देखिए 100 ग्राम का लागत क्या है, 100 रुपया है, तो 80 ग्राम का लागत क्या हो जाएगा, 80 ग्राम का जो लागत हो जाएगा 80 रुपया हो जाएगा। ये 80 रुपया क्या हो गया, उस वस्तु का सीपी हो गया। 80 रुपया क्या हो गया, उस वस्तु का सीपी हो गया। अब देखिए सीपी पे उसे लाभ कितना हो रहा है, 37.5% का लाभ हो रहा है। तो देखिए हम इसका अगर 137.5% निकालेंगे तो हमारा एसपी निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम इसका 80 का एक सौ सात, एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच निकालते हैं। हम इस 80 का, यानी हम यहाँ से 80 यानी हमारा सीपी है, हम इस सीपी का एक सौ सैंतीस पॉइंट पाँच परसेंट अगर निकालेंगे तो ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, एसपी के बराबर निकल के आ जाएगा। हम इस सीपी का हमें लाभ कितना हो रहा था, 37.5%, तो हम इस 80 का अगर 137.5% अगर निकालेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, एसपी निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से, हम यहाँ से अगर यहाँ से पॉइंट हटाएंगे तो नीचे हमारा क्या आ जाएगा, एक जीरो जाएगा। अब देखिए हम इसे, हम इसे अगर 20 से काटेंगे तो ये 20 से 4 बार में जाएगा, ये 20 से कितने बार में जाएगा, 5 बार में, ये 20 से कितने बार में जाएगा, 5 बार में। अब देखिए हम यहाँ से इसे 5 से काटेंगे, हम इसे अगर 5 से काटेंगे तो ये हमारा 5 से कितने बार में जाएगा, हम इसे 5 से काटेंगे तो ये हमारा 5 से चला जाएगा 2 बार में, हासिल 3 37 हो जाएगा, यानी 7 बार में 35, हासिल 2 25, यानी 5 बार में, यानी 275 बार में गया। यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा निकल के आ गया फोर इंटू दो सौ पचहत्तर बटा फोर इंटू दो सौ पचहत्तर बटा दस। अब देखिए हम यहाँ से इसे 2 से काट सकते हैं, ये 2 से 2 बार में जाएगा, ये 2 से 5 बार में जाएगा, हम इसे 5 से काटेंगे 5 बार में जाएगा, हासिल 2 25 5 बार में, यानी हमारा क्या निकल जाएगा टू इंटू पचपन, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा 110, हमारा क्या निकल के आ जाएगा 110। अब देखिए 100 रुपया का कीमत था और वो बेच कितने में रहा है 110 में, 100 रुपया का कीमत था, बेच कितने में रहा है 110 में, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा एक्स का जो वैल्यू निकल के आ गया 10% निकल के आ जाएगा। ये हमारा क्या निकल के आ गया एसपी के बराबर निकल के आ गया, यानी 100 रुपये की कोई चीज़ है और बिक कितने में रही है 110 में, यानी यहाँ से हमारा परसेंट यानी एक्स परसेंट के लाभ पे बिक रही थी, यानी यहाँ से हमारा एक्स क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा एक्स निकल के आ गया एक्स इक्वल टू दस परसेंट, हमारा एक्स क्या निकल के आ गया 10% के बराबर निकल के आ गया।
चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है ए बी से दुगुना कुशल है, बी सी से तिगुना कुशल है। यदि अकेले सी कोई काम तीस दिनों में पूरा कर सकता है तो वो एक साथ मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो देखिए हम यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, हम यहाँ से निकाल सकते हैं ए बी और सी का इफिशियंसी का रेशियो, क्योंकि हमें दिया हुआ है कि ए जो है बी से दुगुना कुशल है, बी जो है सी से तिगुना कुशल है। तो हम यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, हम यहाँ से निकाल सकते हैं ए बी और सी के इफिशियंसी का रेशियो निकाल सकते हैं। यानी हम यहाँ से क्षमता का रेशियो निकाल सकते हैं, हम यहाँ से क्षमता का रेशियो निकाल सकते हैं। अब देखिए हमें दिया हुआ है बी जो है सी से तिगुना कुशल है, यानी सी का इफिशियंसी अगर एक यूनिट होगा तो बी का इफिशियंसी कितना होगा, तीन यूनिट। और हमें यहाँ क्या दिया हुआ है कि ए जो है बी से दुगुना कुशल है, यानी बी का इफिशियंसी अगर तीन यूनिट है तो ए का इफिशियंसी कितना होगा, छः यूनिट। तो देखिए हमें इफिशियंसी का रेशियो पता चल गया तीनों का कि ए का इफिशियंसी अगर छः यूनिट है तो बी का इफिशियंसी तीन यूनिट और सी का इफिशियंसी क्या है, एक यूनिट है। अब देखिए हम किसी के भी समय में अगर उसके इफिशियंसी से गुना करते हैं तो हमारा क्या निकल के आता है, टोटल वर्क निकल के आता है। अब देखिए सी का हमें क्या दिया हुआ है, हमें सी का काम पूरा करने का समय दिया हुआ है और सी का इफिशियंसी क्या है, सी का इफिशियंसी जो है एक यूनिट है और सी कर कितना मेरा है, तीस दिन में काम को कर रहा है, यानी यहाँ से हमारा कुल काम क्या निकल के आ जाएगा, तीस यूनिट। कुल काम क्या निकल के आ जाएगा, तीस यूनिट, यानी तीस यूनिट काम हमारा क्या है, टोटल है। कुल काम क्या है, कुल काम हमारा क्या निकल के आ गया, तीस यूनिट। अब देखिए अगर तीनों मिलके करें, अगर तीनों मिलके एक साथ करें, यानी A plus B plus C, अगर तीनों मिलके करेंगे तो एक दिन में कितना काम होगा, ए जो है एक दिन में छः यूनिट काम करेगा, बी जो है एक दिन में तीन यूनिट काम करेगा और सी जो है एक दिन में एक यूनिट काम करेगा। अगर तीनों मिलके करेंगे तो एक दिन में दस यूनिट काम हो पाएगा और टोटल काम कितना करना है, तीस यूनिट, यानी यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा दस बटा हम क्या करेंगे, तीस बटा क्या करेंगे, दस करेंगे। दस हमारा क्या है, तीनों का एक दिन का काम, यानी ए जो है छः यूनिट काम कर रहा है, बी जो है तीन यूनिट और सी जो है एक यूनिट। हम इसे ऐड करेंगे क्या हो जाएगा, दस यूनिट हो जाएगा, यानी एक दिन में तीनों मिलकर दस यूनिट काम कर रहे हैं और टोटल तीस यूनिट काम करना है, यानी हम टोटल काम में अगर तीनों के द्वारा एक दिन में किए गए काम से हम भाग देंगे तो हमारा समय निकल के आ जाएगा, यानी हमारा समय क्या निकल के आ गया, तीन दिन, यानी तीनों मिलके काम को करेंगे तो काम कितने दिन में समाप्त हो जाएगा, तीन दिन में समाप्त हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया पाइप ए बी और सी एक टंकी को क्रमशः तीस, चालीस और साठ घंटे में भर सकते हैं। तीनों पाइप ए बी और सी को एक ही दिन क्रमशः सुबह सात बजे, आठ बजे और दस बजे चालू कर दिया जाता है तो टंकी कितने बजे भर जाएगी। हमें क्या निकालना है, टंकी जो है कितने बजे भर जाएगी, हमें भरने का समय निकालना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। हमारा यहाँ समय क्या दिया हुआ है, हमारा समय दिया हुआ है तीस घंटा, 40 घंटा और 60 घंटा, यानी 30, 40 और 60 का हम क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। 30, 40 और 60 का एलसीएम हमारा क्या हो जाएगा, 120 हो जाएगा। हम टंकी की धारिता मान लेंगे 120 यूनिट, हम टंकी की धारिता मान लेंगे 120 यूनिट। अब देखिए टंकी की जो धारिता है 120 यूनिट है, 120 यूनिट पानी जब ए भर रहा है, 120 यूनिट पानी जब ए भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, 30 घंटा का समय ले रहा है। 120 यूनिट पानी जब बी भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, 40 घंटा का समय ले रहा है। और 130 यूनिट, 120 यूनिट पानी जब सी भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, सी भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, 60 घंटा का समय ले रहा है। अब देखिए ए जो है 30 घंटा में 120 यूनिट पानी अगर भर रहा है तो एक घंटा में कितना भरेगा, 4 यूनिट पानी, यानी ए का एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, 4 यूनिट। बी जो है 40 घंटा में अगर 120 यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भरेगा, 3 यूनिट पानी, यानी बी का एफिशिएंसी क्या हो गया, 3 यूनिट। सी जो है 60 घंटा में अगर 120 यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भरेगा, 2 यूनिट, यानी सी का एफिशिएंसी क्या निकल के आ गया, 2 यूनिट। अब देखिए हमें तीनों का एफिशिएंसी पता चल गया, हमें जो है तीनों का एफिशिएंसी पता चल गया। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पाइप ए को 7 बजे, पाइप बी को 8 बजे और पाइप सी को 10 बजे चालू किया जाता है। पाइप ए जो है, पाइप ए को कितने बजे, 7 ए एम में, पाइप बी को 8 ए एम में और पाइप सी को 10 ए एम में चालू किया जा रहा है। अब देखिए पहले घंटा यानी जब 7 बजे ए को चालू किया जाएगा, ए जो है एक घंटा में कितना पानी भर रहा है, 4 यूनिट पानी भर रहा है, यानी 7 बजे से 8 बजे के बीच, 7 बजे से 8 बजे के बीच समय कितना हुआ, 1 घंटा। और कौन सी पाइप चालू है, ए पाइप चालू है, यानी ए एक घंटा में कितना पानी भरेगा, 4 यूनिट पानी भरेगा, 4 यूनिट पानी भरेगा। यहाँ कौन चालू है, केवल ए चालू है। अब आठ बजे, 8 बजे से 10 बजे तक, 8 बजे से 10 बजे तक समय कितना हुआ, 2 घंटा। और 8 बजे कौन चालू हो जाएगा, बी चालू हो जाएगा और पाइप ए तो चालू है ही। अब देखिए 8 से 10 के बीच कौन काम करेगा, ए प्लस का बी, ए प्लस का बी अगर दोनों साथ में मिलके काम करेगा तो एक घंटा में ए जो है 4 यूनिट पानी पानी भर रहा है टंकी के अंदर और बी जो है एक घंटा में 3 यूनिट पानी भर रहा है, दोनों मिलके अगर भरेंगे तो एक घंटा में 7 यूनिट टंकी के अंदर पानी भरा जाएगा। और यहाँ 8 से 10 के बीच समय कितना है, 2 घंटा, यानी 2 घंटा में कितना भरेंगे, एक घंटा में अगर 7 यूनिट पानी भर रहे हैं तो 2 घंटा में 14 यूनिट पानी भरेंगे, यानी 8 से 10 के बीच कितना पानी टंकी के अंदर भरा जाएगा, 14 यूनिट। अब देखिए 10 बजे कौन चालू हो जाएगा, 10 बजे चालू हो जाएगा सी, यानी अब यहाँ ए बी और सी तीनों मिलके काम करेंगे। देखिए टंकी का कैपेसिटी कितना है, 120 यूनिट है। 120 यूनिट में से ए जो है 4 यूनिट पानी भर दिया और ए और बी मिलके 14 यूनिट पानी भर दिया, यानी अब शेष कितना बच गया, हम इसमें से अगर माइनस कर लेंगे 120 यूनिट में से 4 यूनिट और 14 यूनिट अगर माइनस कर लेंगे तो हमारा शेष निकल के आ जाएगा कि अभी कितना पानी भरना है। तो देखिए हम यहाँ से अगर शेष निकालेंगे, शेष क्या हो जाएगा हमारा, शेष हो जाएगा 120 माइनस का हम चौदह और चार को ऐड करें कितना हो जाएगा, अठारह, अठारह, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, एक सौ दो यूनिट। यानी शेष जो है अब एक सौ दो यूनिट पानी भरना है और अब जो है तीनों मिल के भर रहे हैं, ए बी और सी। ए जो है एक घंटा में चार यूनिट पानी भर रहा है, बी जो है एक घंटा में तीन यूनिट और सी जो है एक घंटा में दो यूनिट पानी भर रहा है। तीनों मिलके अगर पानी भरेंगे तो एक घंटा में कितना यूनिट टंकी के अंदर पानी भरा जाएगा, चार प्लस तीन सात प्लस दो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यानी एक घंटा में नौ यूनिट पानी भरा जाएगा और शेष हमें भरना कितना है, एक सौ दो यूनिट, यानी एक सौ दो यूनिट भरना है और एक घंटा में अगर नौ यूनिट पानी भराएगा तो हमारा यहाँ से समय निकल के आ जाएगा। अब देखिए हम इसे तीन से काटेंगे, ये तीन से कितने बार में जाएगा, ये तीन से चला जाएगा। अगर हम इसे तीन से काटेंगे, तीन से तीन बार में हासिल एक बारह यानी चार, चौंतीस बार में चला गया। ये तीन से तीन बार में चला जाएगा, यानी हमारा क्या निकल के आ गया, चौंतीस बटा तीन घंटा। देखिए चौंतीस बटा तीन घंटा को हम क्या लिख सकते हैं, चौंतीस बटा तीन घंटा को हम लिख सकते हैं ग्यारह तैंतीस, यानी ग्यारह सही ग्यारह सही एक बटा तीन घंटा। हम क्या लिख सकते हैं, ग्यारह सही एक बटा तीन घंटा। अब देखिए ग्यारह सही एक बटा तीन घंटा को हम क्या लिख सकते हैं, हम ग्यारह सही एक बटा तीन घंटा को लिख सकते हैं ग्यारह घंटा बीस मिनट। हम क्या लिख सकते हैं, ग्यारह घंटा बीस मिनट। अब देखिए ये दस बजे जो है तीनों काम कर रहा था, यानी दस बजे के बाद, ये दस बजे के ग्यारह घंटा बीस मिनट बाद जो है टंकी भर जाएगी। यानी हमारा समय क्या निकल के आ जाएगा, अगर हम दस में ऐड करेंगे ग्यारह घंटा तो हमारा क्या हो जाएगा, दस दो बारह, बारह नौ, यानी नौ बज के बीस मिनट, यानी नौ बज के बीस मिनट में नाइन ट्वेंटी पी एम हमारा क्या निकल के आ गया, नौ बज के बीस पी एम में टंकी जो है पूरी भर जाएगी। हमारा समय क्या निकल के आ गया, नौ बज के बीस पी एम। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है कोई धनराशि किसी साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में चौबीस सौ रुपया से बत्तीस सौ चौंसठ रुपया हो जाती है, यदि ब्याज की दर एक प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसी समय में वही धनराशि कितना हो जाएगी। देखिए हमें क्या दिया हुआ है कि किसी दर से कोई राशि जो है चौबीस सौ से बत्तीस सौ चौंसठ रुपया हो जा रही है, अगर ब्याज की दर एक प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसी समय में वह राशि कितनी हो जाएगी। हमें समय क्या दिया हुआ है, चार चार वर्ष का हमें समय दिया हुआ है। अगर एक प्रतिशत के दर से अगर हम ब्याज को बढ़ा दें, एक प्रतिशत के दर से अगर हम ब्याज को बढ़ा दें तो साधारण ब्याज में क्या होता है कि प्रत्येक साल ब्याज क्या मिलता है, बराबर मिलता है। यानी अगर हम पहले साल ब्याज पे एक परसेंट बढ़ाएंगे तो दूसरे साल भी एक परसेंट बढ़ेगा, तीसरे साल भी एक परसेंट और चौथे साल भी एक परसेंट बढ़ेगा। यानी ओवरऑल कितना बढ़ जाएगा, चार परसेंट का वृद्धि हो जाएगा। ओवरऑल जो है चार परसेंट का वृद्धि हो जाएगा। तो देखिए अगर हम यहाँ से निकाल लें, हमारा प्रिंसिपल क्या है, चौबीस सौ रुपया है, यानी हम चौबीस सौ रुपया का चौबीस सौ रुपये का अगर हम चार परसेंट निकालेंगे, चौबीस सौ का अगर हम चार परसेंट निकालेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, चौबीस में चार से गुना करेंगे क्या हो जाएगा, छियानवे हो जाएगा। यानी छियानवे रुपये का और वृद्धि हो जाएगा, छियानवे रुपये का और वृद्धि हो जाएगा। यानी बत्तीस, पहले चौबीस सौ से कितना हो रहा था, बत्तीस सौ चौंसठ हो रहा था, अब क्या हो जाएगा चौबीस सौ से वही राशि जो है चौबीस सौ से पहले जो है आठ परसेंट के दर से ब्याज मिल रहा था, आठ परसेंट के दर से ब्याज मिल रहा था, अब क्या हो गया आर प्लस का one percent, R plus one percent के दर से चार साल में, चार साल में कितना हो जाएगा, पहले कितना हो रहा था बत्तीस सौ चौंसठ, पहले जो हो रहा था बत्तीस सौ चौंसठ रुपया, अब कितना हो जाएगा प्लस का छियानवे रुपया हो जाएगा, प्लस का छियानवे रुपया हो जाएगा। हमने प्लस का छियानवे रुपया क्यों किया, क्योंकि प्रत्येक साल जो है ब्याज में एक परसेंट के दर से वृद्धि होगा तो साधारण ब्याज में क्या होता है, पहले साल जितना ब्याज मिलेगा उतना ही दूसरे साल, तीसरे साल भी उतना ही और चौथे साल भी उतना ही। हमें समय कितना दिया हुआ है, चार साल का समय दिया हुआ है। अगर प्रत्येक साल एक प्रतिशत का वृद्धि हुआ तो चार साल में चार परसेंट का वृद्धि होगा। यानी ओवरऑल जो हमारा प्रिंसिपल है उस प्रिंसिपल का चार परसेंट और हमें ब्याज मिल जाएगा। तो देखिए हमने क्या किया, इस प्रिंसिपल का यानी चौबीस सौ रुपये का चार परसेंट निकाला, कितना हो गया छियानवे रुपया। यानी पहले जो हमें मिल रहा था, पहले जो हमारा अमाउंट बन रहा था कितना बन रहा था, बत्तीस सौ चौंसठ रुपया, अब कितना हो जाएगा बत्तीस सौ चौंसठ प्लस का क्या हो जाएगा छियानवे रुपया। हम इसमें ऐड करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा छः चार दस के जीरो हाथ में एक, ये हो जाएगा पंद्रह एक सोलह हाथ में एक, ये कितना हो जाएगा तैंतीस। यानी हमारा क्या निकल के आ गया यहाँ से तैंतीस सौ तैंतीस सौ साठ रुपया। वह राशि उसी समय में कितना हो जाएगी तैंतीस सौ साठ रुपया हो जाएगी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है सुमन एक लाख अस्सी हजार रुपए चक्रवृद्धि ब्याज पर दस प्रतिशत वार्षिक की दर से चार वर्ष के लिए निवेश करती है, तब चार वर्ष बाद चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर निकालना है। देखिए हमें यहाँ प्रिंसिपल क्या दिया हुआ है, हमें यहाँ प्रिंसिपल दिया हुआ है एक लाख अस्सी हजार रुपया। हमें प्रिंसिपल क्या दिया हुआ है एक लाख अस्सी हजार रुपया। हमें यहाँ रेट क्या दिया हुआ है दस परसेंट। हमें टाइम क्या दिया हुआ है, हमें टाइम दिया हुआ है चार साल। हमें निकालना क्या है सी आई माइनस एस I. हमें क्या निकालना है सी आई माइनस एस I निकालना है। अब देखिए हमें समय कितना दिया हुआ है, चार साल का हमें समय दिया हुआ है। समय हमें कितना दिया हुआ है, हमें समय दिया हुआ है चार साल का, हमें चार साल का समय दिया हुआ है। और रेट परसेंट कितना है, दस परसेंट के दर से ब्याज काउंट हो रहा है। अब देखिए एक लाख अस्सी हजार पे पहले साल अगर दस परसेंट के दर से ब्याज निकालेंगे तो कितना मिल जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, ये हो जाएगा अठारह हजार रुपया, ये कितना हो जाएगा अठारह हजार रुपया हो जाएगा।
अब देखिए पहले साल प्रिंसिपल के ऊपर हमें अठारह हज़ार रुपये का ब्याज मिलेगा, दूसरे साल भी हमें प्रिंसिपल पे अठारह हज़ार रुपये का ब्याज मिल जाएगा, तीसरे साल भी हमें प्रिंसिपल पे अठारह हज़ार रुपये का ब्याज मिल जाएगा, चौथे साल भी हमें प्रिंसिपल के ऊपर अठारह हज़ार रुपये का ब्याज मिल जाएगा दस परसेंट के दर से। अब देखिए अगर हमें केवल साधारण ब्याज काउंट करना होता तो हम इसे आपस में जोड़ देते, हमारा साधारण ब्याज निकल के आ जाता। लेकिन हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। तो देखिए हम चक्रवृद्धि ब्याज भी निकालेंगे। तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज जब हम निकालते हैं तो हमारा क्या होता है, पहले साल तो हमें केवल प्रिंसिपल के ऊपर ब्याज मिलता है, दूसरे साल हमें प्रिंसिपल के ऊपर तो मिलता ही है, प्लस का हमें क्या मिलता है, जो दूसरे साल से पहले हमें ब्याज मिल चुका है उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलता है। यानी अठारह हज़ार का हमें दस परसेंट ब्याज मिलेगा, अठारह हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, अठारह सौ हो जाएगा, अठारह सौ अठारह सौ रुपया हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ क्या करेंगे, टेबल पढ़ेंगे। अठारह सौ दूनी कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ, तिया कितना हो जाएगा, चौवन सौ। अब देखिए ये हमारा आता कैसे है, ये हमारा अठारह सौ किस पे आया, हम ये जो पहले साल ब्याज मिल चुका है, दूसरे साल से पहले जो हमें ब्याज मिल चुका है उस ब्याज का दस परसेंट निकालें, यानी अठारह हज़ार का दस परसेंट कितना हो जाएगा, अठारह सौ हो जाएगा। अब देखिए तीसरे साल हमें क्या मिलेगा, प्रिंसिपल पे मिलेगा, प्लस जो तीसरे साल से पहले हमें ब्याज मिल चुका है उस ब्याज के ऊपर मिलेगा मिलेगा ब्याज, यानी इस अठारह सौ और अठारह सौ यानी छत्तीस, अठारह और अठारह यानी छत्तीस हज़ार का अगर हम दस परसेंट निकालेंगे तो हमारा कितना निकल के आ जाएगा, छत्तीस सौ निकल के आ जाएगा। और चौथे साल क्या होगा, हमें प्रिंसिपल के ऊपर तो मिलेगा ही, प्लस का हमें क्या मिलेगा, जो चौथे साल से पहले हमें ब्याज मिल चुका है उस ब्याज के ऊपर भी ब्याज मिलेगा, यानी इस अठारह हज़ार अठारह हज़ार और अठारह हज़ार यानी चौवन हज़ार का दस परसेंट कितना हो जाएगा, चौवन सौ रुपया हो जाएगा। देखिए और हमें क्या मिलेगा, दूसरे साल तो हमें पहले साल जो ब्याज मिला था उस ब्याज के ऊपर मिल गया, लेकिन तीसरे साल हमें ये छत्तीस सौ किस पे मिला, अठारह हज़ार प्लस अठारह हज़ार पे मिला, लेकिन इस अठारह सौ पर अभी नहीं मिला है। यानी हम इस अठारह सौ का दस परसेंट निकालेंगे तो अठारह सौ का दस परसेंट कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ जो टेबल पढ़ते हैं, यहाँ हम टेबल पढ़ते हैं अगले लाइन में एक छोड़ के पढ़ते हैं, यानी हम अठारह दूना छत्तीस नहीं लेंगे, अठारह तिया चौवन लेंगे, यानी ये कितना हो जाएगा, पाँच सौ चालीस हो जाएगा। अब देखिए तीसरे साल तो हमें ब्याज मिल गया, जो तीसरे साल से पहले ब्याज मिला था उस ब्याज के ऊपर भी हमें ब्याज मिल गया छत्तीस सौ और एक सौ अस्सी। लेकिन चौथे साल देखिए हमें जो है चौथे साल से पहले जो ब्याज मिला था ये अठारह सौ अठारह सौ अठारह सौ अठारह हज़ार अठारह हज़ार अठारह हज़ार यानी चौवन हज़ार पे हमें चौवन सौ का ब्याज मिल गया, प्लस का हमें क्या मिल गया, ये अठारह सौ और छत्तीस सौ यानी चौवन सौ पे हमें मिल गया दस परसेंट के ब्याज पाँच सौ चालीस। अभी हमें किस पे नहीं मिला है, हमें इस एक सौ अस्सी रुपया पे नहीं मिला है, यानी हम इस एक सौ अस्सी का अगर दस परसेंट निकालेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा, अठारह हो जाएगा। अब देखिए अगर हम इस पूरे को ऐड कर दें, हम इस पूरे को ऐड कर दें तो हमारा क्या निकल के आएगा, हमारा निकल के आएगा सी आई निकल के आएगा। अगर हम इसे केवल ऐड कर दें जो हमारा प्रिंसिपल के ऊपर मिला था तो ये हमारा क्या निकल के आएगा, ये हमारा निकल के आएगा एस I निकल के आएगा। लेकिन हमें क्या चाहिए, सी आई माइनस एस I, यानी अगर हम केवल इसे ऐड कर दें, अगर हम केवल इसे ऐड कर दें तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, सी आई माइनस एस आई, क्योंकि ये तो दोनों में आ रहा है, ये हमारा किस में आ रहा है, सी आई में भी आ रहा है और एस आई में भी आ रहा है। यानी एस आई हमारा केवल इतना होगा अठारह हज़ार प्लस अठारह हज़ार प्लस अठारह हज़ार प्लस अठारह हज़ार, लेकिन सी आई क्या हो रहा है, ये तो ऐड हो ही रहा है, प्लस का ये भी ऐड हो रहा है। तो हम दोनों का अगर डिफरेंस निकालेंगे तो केवल क्या बच जाएगा, ये बच जाएगा। यानी यहाँ से हमारा C I minus S I equal to क्या हो जाएगा, हम इसे ऐड करेंगे अठारह, ये हो जाएगा चौवन, और चौवन चौवन ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा एक सौ आठ, यानी दस हज़ार आठ हो गया, दस हज़ार आठ, ये हमारा कितना हो जाएगा दस हज़ार आठ सौ, ये कितना हो गया दस हज़ार आठ सौ, हम इसे ऐड करेंगे चौवन चौवन कितना हो जाएगा एक सौ आठ, एक सौ आठ पे डबल जीरो, यानी ये कितना हो गया दस हज़ार आठ सौ प्लस का हम इसे ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ अस्सी, छः सौ अस्सी, ये चालीस ऐड करेंगे कितना हो जाएगा सात सौ बीस, सात सौ बीस और अठारह सात सौ अड़तीस, हम इसमें ऐड कर लेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, हम इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हमारा ग्यारह हजार, ग्यारह हजार पाँच सौ अड़तीस, हमारा क्या निकल के आ गया ग्यारह हजार पाँच सौ अड़तीस, यानी C I minus S I हमारा क्या निकल के आ गया ग्यारह हजार पाँच सौ अड़तीस। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है राम और श्याम की आयु ग्यारह इस टू सात के अनुपात में है, आठ साल बाद उनकी आयु का अनुपात पंद्रह इस टू ग्यारह होगा, तो उनकी आयु में कितना अंतर है। हमें क्या निकालना है, उनकी आयु का अंतर निकालना है। देखिए हमें वर्तमान आयु का रेशियो दिया हुआ है और आठ साल बाद आयु का हमें रेशियो दिया हुआ है। वर्तमान का हमें रेशियो कितना दिया हुआ है, वर्तमान वर्तमान का जो रेशियो है ग्यारह इस टू सात है। राम और श्याम, राम और श्याम के वर्तमान आयु का हमें रेशियो क्या दिया हुआ है ग्यारह इस टू सात, और आठ वर्ष बाद, आठ वर्ष बाद ये रेशियो कितना हो जा रहा है पंद्रह इस टू ग्यारह, पंद्रह इस टू ग्यारह। अब देखिए यहाँ जो है वर्तमान से कितना वर्ष आगे जा रहे हैं, आठ वर्ष आगे जा रहे हैं, और यहाँ जो है राम की आयु में कितना का वृद्धि हुआ, चार यूनिट का, यानी पंद्रह यूनिट था, और हमने मान लिया कि श्याम की जो आयु है वर्तमान में सात यूनिट, तो आठ वर्ष बाद राम की आयु कितनी हो गई पंद्रह यूनिट, और श्याम की आयु कितनी हो गई ग्यारह यूनिट, यानी राम के आयु में भी कितना का वृद्धि हुआ चार यूनिट का, और श्याम की आयु में भी चार यूनिट का वृद्धि हुआ। लेकिन हमें यहाँ क्या दिया हुआ आठ वर्ष का वृद्धि हुआ, यानी यहाँ से हमारा चार यूनिट जो है किसके बराबर हो गया, आठ वर्ष के बराबर हो गया। चार यूनिट किसके बराबर हो गया, आठ वर्ष के बराबर हो गया।
तो हमें क्या निकालना था, हमें निकालना था उनके आयु का अंतर। देखिए आयु का अंतर क्या होगा, हमेशा बराबर होगा, यानी वर्तमान में जितना आयु का अंतर होगा उतना ही आठ वर्ष बाद होगा, उतना ही दस वर्ष बाद होगा। आयु का अंतर कभी कम और ज़्यादा नहीं होगा, यानी आयु का अंतर हमेशा बराबर होगा। यहाँ भी कितना आयु का अंतर है, राम की आयु अगर ग्यारह यूनिट है तो श्याम का कितना है, सात यूनिट, यानी अंतर कितना है, चार यूनिट का। और यहाँ भी अंतर कितना है, राम की आयु जो है पंद्रह यूनिट और श्याम की आयु क्या है, श्याम की आयु जो है ग्यारह यूनिट, यानी यहाँ अंतर क्या है, चार यूनिट, यानी हमारा अंतर भी क्या है, चार यूनिट है। और चार यूनिट का वैल्यू क्या है, यानी यहाँ से यहाँ वृद्धि कितना हो रहा है, यहाँ से यहाँ चार यूनिट का वृद्धि हो रहा है और यहाँ वृद्धि कितना हो रहा है, आठ वर्ष का वृद्धि हो रहा है, यानी चार यूनिट का वैल्यू है आठ वर्ष। और यहाँ भी हमारा डिफरेंस क्या है, यहाँ भी डिफरेंस है चार यूनिट, यानी हमारा चार यूनिट किसके बराबर निकल के आ गया, आठ वर्ष के बराबर निकल गया है, यानी आयु का अंतर क्या होगा, आठ वर्ष होगा। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, आठ वर्ष। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है तेरह इस टू आठ की संख्याओं में से कौन सी संख्या घटाई जाए ताकि नया अनुपात टू इस टू वन हो जाए। देखिए हमें क्या दिया हुआ है, हमें संख्या का रेशियो दिया हुआ है तेरह इस टू आठ। हमसे बोल रहा है कि इसमें से हम कौन सी संख्या घटाएं, यानी हम इन दोनों में से क्या घटाएं कि हमारा ratio two is to one के रेशियो में आ जाए। तो हम यहाँ से x minus कर लेते हैं, दोनों में से x minus कर लेते हैं, जो हमारा किसके बराबर निकल के आ रहा है, टू इज टू वन के बराबर निकल के आ रहा है। तो हम यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करके x का हम वैल्यू निकाल सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तेरह माइनस एक्स, यहाँ हम क्रॉस गुना करेंगे क्या हो जाएगा सोलह माइनस टू एक्स। अब देखिए हम इस माइनस टू एक्स को इस साइड लेके आएंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा प्लस का two x minus x equal to ये क्या हो जाएगा सोलह। हम इस प्लस के तेरह को उस साइड लेके जाएंगे, हमारा क्या हो जाएगा माइनस का तेरह, यानी यहाँ से हमारा हो जाएगा x इक्वल टू थ्री, यानी x का वैल्यू क्या निकल के आ गया थ्री। यानी हम इन दोनों में से अगर तीन माइनस कर दें, यानी हम देखिए तीन माइनस करके दिखाते हैं, यहाँ अगर हम तीन माइनस कर दें यानी तेरह माइनस का तीन और हम आठ माइनस का तीन कर दें, ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, ये निकल के आ जाएगा दस बटा पाँच, यानी हमारा रेशियो यहाँ से क्या निकल के आ गया टू इज टू वन, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, हमारा आंसर निकल के आ गया थ्री। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है ए पैंतीस सौ रुपया से व्यवसाय की शुरुआत करता है, पाँच महीना बाद बी ए के व्यवसाय में जुड़ जाता है, एक वर्ष बाद लाभ को टू इज टू थ्री के अनुपात में बांटते हैं, तो बी द्वारा निवेश की गई राशि क्या है। हमें क्या निकालना है, बी का पूंजी निकालना है। देखिए हम लाभ का रेशियो कैसे निकालते हैं, हमें यहाँ लाभ का रेशियो दिया हुआ है, तो हम लाभ का रेशियो कैसे निकालते हैं, हम पूंजी का रेशियो निकाल के और समय का रेशियो निकाल के अगर हम गुना करते हैं तो हमारा लाभ का रेशियो निकल के आता है। अब देखिए हमें जो है ए का पूंजी दिया हुआ है, बी का पूंजी हमें निकालना है, और हमें दिया हुआ है कि पूरे जो है ये जो हमारा लाभ दिया हुआ है वर्ष के बाद, यानी एक साल का पूरा समय है, एक साल के लिए ए जो है अपना पैसा लगा रहा है, बी जो है पाँच महीने बाद व्यवसाय में जुड़ रहा है, यानी बी को कितना समय मिल जाएगा, सात महीने का। यानी हमें दोनों का समय पता है तो हम समय का रेशियो निकाल सकते हैं। हमें एक का पूंजी पता है, दूसरे का पूंजी निकालना है और लाभ का रेशियो हमें पता है, तो हम यहाँ से दूसरे का पूंजी निकाल सकते हैं। देखिए हम दूसरे का पूंजी कैसे निकालेंगे। ए का जो पूंजी है वो कितना है, पैंतीस सौ रुपया है। हमने मान लिया कि बी का पूंजी जो है वो एक सौ रुपया है। बी का पूंजी क्या है, एक सौ रुपया है। ए जो है पूरे साल के लिए पैसा लगा रहे हैं, यानी बारह महीने के लिए, और पाँच महीना बाद जो है बी ए के साथ व्यवसाय में जुड़ रहा है, यानी बी को कितना समय मिल जाएगा, सात महीना का समय मिल जाएगा। अब देखिए पूंजी के रेशियो में हम समय के रेशियो से गुना करेंगे, हमारा क्या निकल के आ जाएगा, लाभ का रेशियो, यानी टू is to three निकल के आ जाएगा यहाँ से। अब देखिए हम यहाँ से अगर इसे काटेंगे, हम इसे काटेंगे, ये दो से कितने बार में जाएगा, छः बार में। ये दो से कितने बार में, छः बार में जाएगा। हम इसे सात से काटेंगे कितने बार में जाएगा, पाँच सौ बार में, पाँच सौ बार में। अब देखिए अगर हम यहाँ से क्रॉस गुना करें, हम यहाँ से अगर क्रॉस गुना करें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, x equal to पाँच सौ गुने छः गुने तीन। हम यहाँ से अगर क्रॉस गुना करें तो हमारा क्या हो जाएगा, x equal to पाँच सौ गुने छः गुने तीन। अब देखिए हम यहाँ गुना करेंगे, ये क्या हो जाएगा, छः में तीन से गुना करेंगे अठारह, अठारह पचे नब्बे, नब्बे पे दो जीरो, यानी x equal to क्या निकल के आ गया, x equal to निकल के आ गया नौ हज़ार रुपया। यानी b का पूंजी क्या है, b का जो पूंजी है नौ हज़ार रुपया है। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, नौ हज़ार रुपया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया दो संख्याओं का एचसीएफ सोलह तथा उनका गुणनफल एक लाख संतावन हजार चार सौ चालीस है तो उनका एलसीएम क्या होगा। हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। देखिए एक हमारा कंसेप्ट होता है, हमारा कंसेप्ट क्या होता है, एलसीएम गुने एचसीएफ इक्वल टू पहली संख्या, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या, ये हमारा एक कंसेप्ट होता है। अब देखिए यहां हमें क्या दिया हुआ है, यहां हमें एचसीएफ दिया हुआ है, हमें एलसीएम निकालना है और उन संख्याओं का गुणनफल दिया हुआ है। हमें गुणनफल कितना दिया हुआ है, यानी पहली संख्या और दूसरी संख्या का हमें गुणनफल दिया हुआ है एक लाख संतावन हजार चार सौ चालीस। हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। देखिए एलसीएम हमें निकालना है, एचसीएफ हमारा क्या है, सोलह है और दोनों संख्याओं का गुणनफल हमें दिया हुआ है एक लाख संतावन हजार चार सौ चालीस। अब देखिए हम यहाँ से एलसीएम निकाल सकते हैं, हम यहाँ से एलसीएम निकालेंगे, ये सोलह हमारा गुना में है, उस साइड जाएगा भाग में हो जाएगा, यानी एक लाख संतावन हजार चार सौ चालीस।
को भाग देंगे सोलह से। अब देखिए ये सोलह से कितने बार में जाएगा, ये हमारा क्या है एक सौ सत्तावन, सोलह नवा क्या होता है एक सौ चौवालीस, यानी हम इसे नौ से काटेंगे, हम इसे अगर नौ से काटेंगे ये एक सौ चौवालीस यानी हासिल कितना आ जाएगा, हासिल हमारा आ जाएगा छः और सात तेरह। अब कितना हो गया हमारा एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीस को अगर हम सोलह से काटेंगे, सोलह अट्ठे कितना होता है एक सौ अट्ठाईस, सोलह अट्ठे कितना होता है एक सौ अट्ठाईस, यानी चौंतीस में से एक सौ अट्ठाईस, एक सौ चौंतीस में से एक सौ अट्ठाईस माइनस करेंगे ये कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। उसके बाद हमारा क्या आएगा चार आएगा, यानी चौंसठ, ये कितने बार में जाएगा चार बार में, एक जीरो हमारा आ जाएगा। यानी यहाँ से हमारा एलसीएम क्या निकल के आ गया, हमारा एलसीएम निकल के आ गया नौ हज़ार आठ सौ चालीस। हमारा एलसीएम क्या निकल के आ गया नौ हज़ार आठ सौ चालीस। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है उन्नीस हज़ार पाँच सौ छियानवे के निकटतम कौन सी दो संख्याएं हैं जो नौ से पूर्णतः विभाजित है। हमें क्या निकालना है, उन्नीस हज़ार पाँच सौ छियानवे के निकट दो संख्या निकालना है जो हमारी नौ से पूर्णतः विभाजित हो। देखिए हमें क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है उन्नीस हज़ार उन्नीस हज़ार पाँच सौ छियानवे, उन्नीस हज़ार पाँच सौ छियानवे। देखिए कोई भी संख्या नौ से विभाजित है कि नहीं, उसका हमारा नियम क्या होता है कि संख्या के अंकों का, संख्या का अंकों का योग अगर नौ से विभाजित है तो हमारी संख्या क्या होगी, नौ से विभाजित होगी। अब देखिए यहाँ अगर हम अंकों का योग निकालेंगे, यहाँ अंकों का योग निकालेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा, या हम योग निकाल लेते हैं या हम इस इसे काट लेते हैं, यानी नौ है यहाँ, यानी नौ से नौ कट जाएगा, नौ से नौ कट जाएगा, बच क्या गया यहाँ पाँच एक छः और ये छः, यानी छः छः कितना हो गया बारह हो गया, बारह हो गया। यानी हम इसे नौ से अगर काटेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, हासिल तीन हो जाएगा। यानी अगर हम इसमें से तीन माइनस कर लें, हम अगर इसमें से तीन माइनस कर लें, अगर ये चीज़ हमें नहीं समझ में आया तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसे ऐड कर लेंगे, हम इसे ऐड कर लेंगे, यानी उन्नीस हज़ार पाँच सौ छियानवे हम इसे ऐड करेंगे, नौ एक कितना हो जाएगा दस, पाँच पंद्रह, पंद्रह पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और इक्कीस और नौ कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा। यानी अगर हम इसे ऐड करेंगे तो कितना निकल के आ जाएगा तीस हो जाएगा। हम इसे अगर नौ से भाग देंगे तो हमारा शेष क्या बचेगा, शेष जो बच जाएगा तीन बच जाएगा। यानी हम यहाँ से अगर तीन माइनस कर देंगे तो हमारी वो संख्या निकल के आ जाएगी जो नौ से पूर्णतः विभाजित होगी। यानी एक संख्या हमारी क्या हो जाएगी, हम इसमें से उन्नीस हज़ार पाँच सौ छियानवे में से अगर हम तीन माइनस कर देंगे तो हमारी एक संख्या निकल के आ जाएगी। हम अगर इसमें से माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे, ये हमारी एक संख्या हो गई। हमें क्या निकालना है, दो संख्या निकालना है, इसके निकट दो संख्या निकालना है। अगर हम इसमें एक नौ ऐड कर दें, अगर हम इसमें एक नौ ऐड कर देंगे तो दूसरी हमारी संख्या निकल के आ जाएगी जो नौ से विभाजित होगी। अगर हम इसमें नौ ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, नौ तीन बारह, हाथ में एक दस के जीरो, हाथ में एक छः, ये कितना हो जाएगा नौ। यानी हमारी दूसरी संख्या क्या निकल के आ गई, दूसरी संख्या निकल के आ गई उन्नीस हज़ार छः सौ दो।
हमारी दोनों संख्या निकल के आ गई। पहली संख्या जो निकल के आ गई उन्नीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे और दूसरी संख्या हो गई उन्नीस हज़ार छः सौ दो। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है किसी समद्विबाहु त्रिभुज की दो भुजाएं 15 सेंटीमीटर तथा 22 सेंटीमीटर है, परिमाप का संभव मान होगा। हमें क्या निकालना है, परिमाप का संभव मान निकालना है। देखिए समद्विबाहु का मतलब क्या होता है, दो भुजा आपस में बराबर हो, यानी हमारा यहाँ त्रिभुज बन सकता है। हमारा यहाँ त्रिभुज कैसा बन सकता है, हमें त्रिभुज की दो भुजा दी हुई है, हमने मान लिया कि ये दो भुजा जो है आपस में बराबर है और बराबर भुजा की जो लंबाई है पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर है, तो एक तीसरी भुजा क्या हो जाएगी हमारी 22 सेंटीमीटर। एक और त्रिभुज यहाँ से हमारा बन सकता है, हमने मान लिया कि ये दो भुजा बराबर है जिसकी लंबाई क्या है 22 सेंटीमीटर है, जिसकी लंबाई क्या है 22 सेंटीमीटर है, तो एक जो शेष भुजा बच जाएगी उसका लंबाई क्या हो जाएगा 15 सेंटीमीटर। यानी यहाँ से हमारा दो तरीका का त्रिभुज बन सकता है। तो देखिए हम यहाँ से दोनों का परिमाप निकालेंगे, यानी ऑप्शन में हमें जो आंसर दिया होगा हम उसे आंसर मान लेंगे। यहाँ से हमारा आंसर दो निकल के आएगा, दो संभव हमारा परिमाप निकल के आएगा। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे, यहाँ हमारा परिमाप क्या हो जाएगा, परिमाप क्या होता है त्रिभुज के तीनों भुजाओं का योग। हम यहाँ ऐड करेंगे कितना हो जाएगा पंद्रह दूना तीस और तीस और बाईस कितना हो जाएगा बावन हो जाएगा, बावन हो जाएगा। और यहाँ परिमाप क्या हो जाएगा, यहाँ जो हमारा परिमाप हो जाएगा हम इसे ऐड करेंगे, बाईस दूनी क्या हो जाएगा चौवालीस, बाईस दूनी क्या हो जाएगा चौवालीस, चौवालीस दस चौवन, चौवन में पाँच ऐड करेंगे कितना हो जाएगा उनसठ, उनसठ सेंटीमीटर। ये हमारा क्या हो गया बावन सेंटीमीटर। अब देखिए हमें ऑप्शन में कहीं भी बावन सेंटीमीटर नहीं दिया हुआ है, तो हमारा संभव मान क्या हो जाएगा उनसठ सेंटीमीटर, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, ए निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है एक ट्रेन पटना से दिल्ली दो चरणों में बराबर बराबर दूरी तय करती है। प्रथम चरण में 60 किलोमीटर पर घंटा चाल से, द्वितीय चरण में 80 किलोमीटर पर घंटा की चाल से तय करती है। ट्रेन की औसत चाल ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, ट्रेन की औसत चाल निकालना है। देखिए हमें क्या दिया है, दो बराबर दूरी, पहले चरण में जो स्पीड था 60 किलोमीटर पर घंटा और उतना ही दूरी 80 किलोमीटर पर घंटा की स्पीड से चल रही है। दूरी हमारा क्या है बराबर है, तो हम यहाँ औसत स्पीड निकाल सकते हैं। देखिए हमारा दो स्पीड दिया हुआ है तो हम यहाँ फार्मूला लगा लेते हैं, यानी फार्मूला हमारा क्या होता है two into x into y बटा एक्स प्लस वाई। अब देखिए हम यहाँ पहला हमारा स्पीड जो है एक्स और दूसरा वाई है, यानी यहाँ हमारा स्पीड क्या है 60 किलोमीटर और दूसरा क्या है 80 किलोमीटर। तो हम यहाँ पुट करेंगे, यानी टू इंटू साठ गुने अस्सी बटा साठ प्लस का अस्सी, हम इसे ऐड करेंगे, ये क्या हो जाएगा साठ और अस्सी ऐड करेंगे एक सौ चालीस, यानी हम इसे लिख सकते हैं टू इंटू साठ गुने अस्सी बटा एक सौ चालीस।
देखिए जीरो से जीरो हमारा कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा। हम इसे दो से काटेंगे कितने बार में जाएगा, सात बार में। दो से काटेंगे कितने बार में जाएगा, सात बार में। अब देखिए यहाँ क्या बच गया, साठ गुने आठ। साठ में अगर हम आठ से गुना करेंगे क्या हो जाएगा, चार सौ अस्सी बटा सात। हम इसे अगर सात से भाग देंगे, सात से भाग देंगे, सात छक बयालीस, सात छक बयालीस, सात छक बयालीस, हासिल कितना बच जाएगा, छः बच जाएगा, यानी साठ आ जाएगा। सात अठे छप्पन, सात अठे छप्पन, हासिल कितना आ जाएगा चार, यानी चालीस, यानी सात पचे पैंतीस, सात सते उनचास, यानी हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा एवरेज स्पीड निकल के आ गया अड़सठ पॉइंट फाइव सेवन किलोमीटर पर घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है एक नाव की शांत जल में गति 20 किलोमीटर पर घंटा है, यदि नाव धारा के विपरीत दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी 4 घंटा में तय करती है तो धारा की गति ज्ञात करें। हमें क्या निकालना है, धारा की गति निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है शांत जल में नाव की चाल, यानी हमें x का वैल्यू क्या दिया हुआ है 20 किलोमीटर पर घंटा। हमें x का वैल्यू क्या दिया हुआ है 20 किलोमीटर पर घंटा। हमें क्या निकालना है, हमें जो है धारा की गति यानी y का हमें स्पीड निकालना है। और हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि यदि नाव धारा के विपरीत दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी 4 घंटा में तय करती है, नाव जब धारा के विपरीत जाती है तो उस केस में क्या होता है, नाव और धारा का स्पीड माइनस होता है, यानी हम यहाँ से अगर निकालेंगे तो x माइनस वाई हमारा क्या निकल के आ जाएगा, 20 किलोमीटर की दूरी 4 घंटा में तय कर रही है, यहाँ से स्पीड निकल के आएगा हमारा क्या, 5 किलोमीटर पर घंटा, 5 किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए x माइनस वाई हमारा क्या निकल के आ गया, 5 किलोमीटर पर घंटा, और हमें x का वैल्यू पता है कितना है, 20 किलोमीटर है, तो हम यहाँ से y का वैल्यू निकाल सकते हैं। हमारा जो है x माइनस वाई निकल के आ गया 5 किलोमीटर पर घंटा, और हमें x का वैल्यू पता है कितना है, 20 किलोमीटर है, यानी हम पुट करेंगे कितना हो जाएगा 20 माइनस वाई इक्वल टू 5 किलोमीटर पर घंटा। अब देखिए हम y को उस साइड ले जा रहे हैं और 5 को इस साइड लेके आएंगे, नहीं 5 प्लस में है तो माइनस में हो जाएगा, y माइनस में है तो हमारा प्लस में हो जाएगा, यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं y 20 माइनस पाँच, यानी y हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 15 किलोमीटर पर घंटा, यानी धारा की गति हमारा क्या निकल के आ गया, 15 किलोमीटर पर घंटा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है थ्री के पावर एक्स माइनस थ्री के power x minus one equal to चार सौ छियासी में एक्स का मान क्या होगा। हमें क्या निकालना है, एक्स का मान निकालना है। देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं थ्री के पावर एक्स माइनस थ्री के पावर एक्स बटा थ्री के पावर वन इक्वल टू चार सौ छियासी। देखिए हम इसे ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि भाग में क्या होता है, अगर बेस सेम हो तो भाग में क्या होता है, पावर माइनस होता है। यानी यहाँ भी हमारा बेस थ्री है और यहाँ भी बेस थ्री है, यहाँ पावर एक्स है और यहाँ पावर वन है और भाग में है तो ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वन हो जाएगा। यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हम और क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम थ्री के पावर एक्स कॉमन ले लेते हैं। थ्री के पावर एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बच जाएगा, वन माइनस वन बटा थ्री इक्वल टू चार सौ छियासी। अब देखिए हम यहाँ से और क्या लिख सकते हैं, इसे थ्री के पावर एक्स इंटू ये हमारा एक में से माइनस होगा एक बटा तीन, क्या हो जाएगा, दो बटा तीन हो जाएगा, दो बटा तीन इक्वल टू चार सौ छियासी। अब इस दो से हम चार सौ छियासी को काटेंगे, ये कितने बार में जाएगा, दो बार में, चार बार में और तीन बार में, यानी दो सौ तिरालीस बार में जाएगा। अब देखिए यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, थ्री के पावर एक्स इक्वल टू दो सौ तिरालीस गुने तीन। देखिए दो सौ तिरालीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो सौ तिरालीस को लिख सकते हैं, दो सौ तिरालीस को क्या लिख सकते हैं, तीन के पावर पाँच, क्योंकि हम इसे तोड़ सकते हैं इक्यासी गुने तीन, इक्यासी गुने तीन करेंगे, इक्यासी क्या होता है तीन के पावर चार और गुने तीन, यानी तीन के पावर ये हमारा क्या है, तीन के पावर चार और गुने तीन हमारा क्या हो जाएगा, तीन के पावर पाँच। यानी दो सौ तिरालीस को अगर हम तोड़ेंगे तो हमारा क्या होगा, दो के तीन के पावर पाँच, यानी हम यहाँ से लिख सकते हैं इसे थ्री एक्स इक्वल टू तीन के पावर पाँच गुने थ्री, यानी हमारा क्या हो जाएगा, बेस सेम है, यानी पावर यहाँ वन है, हमारा क्या हो जाएगा, गुना में ऐड हो जाएगा, यानी हम इसे लिख सकते हैं थ्री के power x equal to three के पावर सिक्स, यानी हमारा यहाँ से एक्स इक्वल टू क्या निकल के आ गया, सिक्स निकल के आ गया। एक्स क्या निकल के आ गया, सिक्स निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या होगा, सिक्स होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करेगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।